SBI देश का सबसे बड़ा पब्लिक सेक्टर मैंक है क्या अदानी ग्रूप को बचाने के लिए LIC और SBI को ओडर दिया गया LIC ने खत्रों से भरे अदानी ग्रूप को इतना बड़ा एलोकेशन क्यों किया प्राइविट फंड मैनेजर्स जो जादा रिस्क लेते हैं उन्होंने भी ये नहीं किया जब इन बातों से परदा उठेगा तो पता चलेगा कि उनके फाइदे में ना सिर्फ आपका लेकिन देश का कितना बड़ा नुक्सान है गौतम अडानी पर बड़े करजे बकाया है एक अनुमान के अनुसार वितवर्ष 2022 में अडानी ग्रूप के कुल 2,000,000 करोड के करजे में से लगभग 70,000 से 80,000 करोड सिर्फ बैंकों से लिया लोन है इसमें सबसे ज़्यादा 27,000 करोड रुपे की देंदारी SBI की है 5,500 करोड रुपे बैंक ओव बरोडा का लोन और LIC का अडानी ग्रूप के डेट और एक्विटी में 36,474 तशमलो 7,8 करोड रुपे का एक्स्पोजर है मिद्रकाल में उठाय इस कदम ने अब आम भारतियों के भविश्य को जोखे में डाल दिया है SBI देश का सबसे बड़ा पबलिक सेक्टर बैंक है जिसमें आपकी मेहनत की कमाई और आपके परिवार और आपके बच्चों के भविश्य के लिए जमा की हुई सेविंग्स रखी हुई है अब सवाल ये उठता है कि इन बैंकों में रखे हुए पैसे जो आपके पैसे हैं उनको खत्रे में कौन डाल रहा है अदानी ग्रूप को सहाइता देने के लिए और नुकसान से बचाने के लिए LIC और SBI से जबरदस्ती इन्वेस्ट करवाया जा रहा है आप जो दिन रात एक करके अपना घर परिवार चलाते हो जो इमानदारी और महनत करके कमाते हो आप जो LIC और SBI में अपना पैसा रखते हो क्या आप अपने बच्चों के भविश्य को खत्रे में डालना चाहते हैं? नहीं न? तो मेरा सवाल आपसे है अदानी के नुकसान को भरने के लिए आपके पैसे क्यों लगाय जा रहा है? दिसंबर की शुरुआत में तीन प्रमुख Global Financial Institutions ने SBI को आस्ट्रेलिया में अडानी ग्रूप की कॉंट्रवर्शल कारमाइकल कोल माइन के लिए लोन देने के खिलाफ चेतावनी दी थी News Agency IANS के अनुसार नवंबर 2020 में SBI अडानी ग्रूप को 5000 करोड रुपए का रिन देने के लिए तयार था इतना ही नहीं, साल 2014 में अडानी और उस वक्त की SBI चीफ के बीच एक M.O.U. पर हस्ताक्षर भी किये गए थे SBI के चीफ आपके पैसे को सुरक्षित कर रहे हैं या फिर अडानी के बिजनस को भारत की सबसे बड़ी सावजनिक बीमा कंपनी L.I.C. का अडानी सम्हों में पूरे बीमा इंडूस्ट्री के खुल निवेश का 98 प्रतिशत से अधिक हिस्सा है L.I.C. ने खत्रों से भरे अडानी ग्रूप को इतना बड़ा एलोकेशन क्यों किया प्राइविट फंड मैनेजर्स जो जादा रिस्क लेते हैं उन्होंने भी ये नहीं किया क्या ये पी-म का करतव्य नहीं कि L.I.C. जैसे फाइनेशल इंस्टिउशन का पैसा सुरक्षित रहे हिंडिनबर्ग की रिपोर्ट आने के बाद L.I.C. के शैस की कीमत 50,000 करोड रुपे गिर गए क्या पी-म 24 जन्वरी 2023 के बाद अदानी में निवेश से L.I.C. को हुए असली नुकसान की सच्चाई बताएंगे L.I.C. के इंवेस्टमन के बाद घबराए हुए अदानी की रिटेल इंवेस्टर्स की परिशानियों को कम करने के लिए पी-म क्या कर रहे है ये कोई रहसी नहीं है कि अदानी ग्रूप ने शेल कमपनियों के एक विशाल चक्र व्यू का इस्तिमाल कर लिए सामोई ग्रूप से अदानी की सार्वजनिक लिस्टेड और प्राइविट कमपनियों में अर्बो डॉलर्स का लेन देन किया और ये अपने व्यापार की साफ जानकारी दिये बिना किया गया है अदानी ग्रूप के खिलाफ फ्रॉड, मनी लॉंडरे, शेल कमपनियों का उप्योग करने के आरोग लंबे समय से लगते आ रहे हैं चार इंवेस्टिगेशन्स हुए हैं, इन में से एक सेभी ने किया इन शेल कमपनियों के पीछे कौन है, जब मार्किट में अदानी ग्रूप की शेर की किमत उनके इशू वैल्यू से भी नीचे गिर रही थी फिर भी LIC और SBI ने FPO में पैसा निवेश किया क्या अदानी ग्रूप को बचाने के लिए LIC और SBI को ओर्डर दिया गया? किसके कहने हैं? जरा सूचे, इन कमपनियों में लगा सारा पैसा आपकी मेहनत की कमाई है ये कमपनिया डूबी तो आपका पैसा भी डूबा, यानि अडानी नहीं यहाँ आपका पैसा दाओं पर लगा है सत्ता में बैठे लोगों को आखिर किसने ये अधिकार दिया? हम इसका जवाब लेकर रहेंगे जब इन बातों से परदा उठेगा तो पता चरेगा कि उनके फाइदे में ना सिर्फ आपका लेकिन देश का कितना बड़ा नुकसान हुआ है